Behind closed doors, I'm a fool for your love.
स्वागत है आप सभी का Technical analysis की Part-2 की वीडियो में। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए,
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
जैसे कि आप सबको याद होगा और हमारे सब्सक्राइबर्स को तो याद ही होगा कि ये वाला हमने फंडामेंटल एनालिसिस की वीडियो में दिया था कोटक bank का, जिसमें हमने यहाँ पे बाइंग करवाई थी करीब करीब 1765 के आसपास और टारगेट दिया था। और आप देख सकते हैं प्राइस कहाँ पहुँच चुका है, टारगेट अचीव होने वाला है। ये जोन क्या था, ये जोन क्यों बनाया था हमने? ये जोन एक सपोर्ट जोन है, क्लियर दिख रहा है, क्योंकि वो जोन पे प्राइस काफ़ी बार कंसोलिडेटेड हो चुका है। तो जब प्राइस फिर ऊपर से नीचे वापस वो जोन पे आता है तो आपको बाउंस बैक एक्सपेक्ट करना ही है। 80 से 90% ऑफ टाइम बाउंस बैक होता ही है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा रीज़न बताता हूँ। देखो, एक नया सपोर्ट जोन बना के मैं आपको एग्जांपल देके दिखाता हूँ, ठीक है। ये हमने सपोर्ट जोन बना दिया, ओवरऑल एक रेक्टेंगल बना दिया। मैं इसको ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ कि ये जोन कैसे बनता है। प्राइस ऊपर गया, फिर नीचे आया, ठीक है, फिर ऊपर गया, फिर उसको तोड़ दिया जिधर जा चुका था, ठीक है, हाई बनाया नया, फिर वापस नीचे आया और आप देख सकते हैं एग्जैक्ट वो जोन पे आया और थोड़ा सा ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया, फिर वापस थोड़ा सा ऊपर गया, फिर उसको भी ब्रेक किया नीचे की साइड, ठीक है। जब भी ब्रेक होगा तब फास्ट मूवमेंट आपको दिखेगी। फिर देखो ऊपर गया और एग्जैक्ट, एग्जैक्ट वो जोन से रेजिस्टेंस लेके नीचे आया प्राइस हमारे जोन पे, जो कि नीचे का सपोर्ट जोन था, ठीक है, ये वाले पे। ये होता है support and resistance trading. काफ़ी क्लियर है support and resistance कैसे बनेगा जब कोई हाइज एंड लोज बनेंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पे कई एंट्रीज ले सकते थे, जब ये ब्रेक हुआ तब आप एंट्री ले सकते थे यहाँ पे, फिर ऊपर के टारगेट के लिए, फिर जब ये नीचे आया फिर आप यहाँ पे ग्रीन कैंडल देख के एंट्री ले सकते थे, ठीक है। जब भी ब्रेक होगा तब फास्ट मूवमेंट्स आएगी, आप ये देख लेना। ये देखो ब्रेक हुआ, फास्ट मूवमेंट आई, यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे रेड कैंडल जैसे ही बनाए आपको वैसे ही, जहाँ रेड कैंडल बनाते ही आपको शॉर्ट कर देना है, क्योंकि आपको पता है ना रेड कैंडल यानी कि बेरिश कैंडल, ठीक है।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
चलिए support and resistance तो हो गया। अब Trendlines क्या होती है मैं आपको एक बना के दिखा देता हूँ। ट्रेंड लाइन वो होती है जिस पे प्राइस दो से ज़्यादा बार टच करता है एक लाइन पे। जैसे कि दो, दो बार प्राइस टच कर देता है तो तीसरी बार आप एक्सपेक्ट कर सकते हो उधर ट्रेंड लाइन या तो तोड़ेगा या तो उधर से सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे प्राइस आया, आप लाइन बना दीजिए, फिर ऊपर जाएगा, फिर वापस नीचे आएगा, तो वहाँ से देखो सपोर्ट लिया और ऊपर गया वापस, और जब इसको ब्रेक करेगा तो नीचे जाएगा। जैसे क्लियर आपको विजिबल है, इसमें ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई वैसे ही क्लियर नीचे चला गया। इसको कहते हैं ट्रेंड लाइन।
Trendline trading आप इजीली कर सकते हो, बट इतनी ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है आज के टाइम पे, तो काफ़ी कम कम एक्यूरेट हो गई है। बड़े टाइम फ्रेम पे अच्छी खासी एक्यूरेसी दे देती है, बाकी शॉर्ट टाइम फ्रेम पे तो बिल्कुल एक्यूरेट नहीं है अब, ठीक है। अब आप देख सकते हो काफ़ी सारी Trendlines बनती हुई दिख रही है, ठीक है। अब Trendlines तो बनी जाएगी, इसलिए तो थोड़ी तकलीफ पड़ती है ना, क्योंकि अब Trendlines काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो अब हंड्रेड परसेंट हर कोई वर्क नहीं करती। ये देख सकते हैं अभी अभी की रिसेंट trendline ब्रेक थी, इसमें हम लॉन्ग पोजीशन बना लेते, अगर यहाँ पे बाय कर लेते तो वन रेशियो वन टारगेट लगा देते तो ईजिली अचीव हो जाता टारगेट। इसको कहते हैं trendline trading, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
गाइस, Chart patterns एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर मैं स्पेशली एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल आप ये जो स्क्रीन पे फोटो दिख रहा है उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको देख लीजिएगा कि क्या-क्या टाइप के पैटर्न्स होते हैं। और अभी मैं आपको इसके स्क्रीनशॉट चार्ट्स में भी दिखाऊंगा कि ये चार्ट्स में कैसे दिखेंगे। इसमें तो लाइंस में दिखा रहे हैं, लेकिन चार्ट्स में कैसे बनेंगे ये पैटर्न्स वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास दो फोटोज़ पड़े हैं, उसमें बिफोर एंड आफ्टर दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए ये देख सकते हैं आप, बिफोर एंड आफ्टर आपको क्लियर दिख रहा है, double top before and after, double bottom before and after, ऐसे सब कुछ दिख रहा है, ठीक है। अब दूसरे पे देखते हैं, इसमें भी आपको बिफोर एंड आफ्टर दिख रहा है। डोंट वरी गाइस, मैं हंड्रेड परसेंट वीडियो बनाऊंगा इस पर। चार्ट अलग अलग टाइप के ट्रायंगल्स बनते हैं, रेक्टेंगल्स बनते हैं, वो सब होता है Chart patterns, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
अभी तक मैंने आपको जो सिखाया है पार्ट वन और पार्ट टू में, उसको आप कंबाइन करके जो Trading करते हो उसको कहते हैं price action. Price action is king of technical analysis. मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। ये हमने एक trendline यहाँ पे बना दी, ठीक है, बन रही है trend line, clear and visible, सबको विजिबल है। अब इस पे आप देखो, मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। प्राइस ऊपर गया, नीचे आया, आपकी trendline अभी नहीं बनी, ऊपर जाके नीचे आया, यहाँ पे आपकी trendline बननी चालू हो जाएगी। तो आप थर्ड टाइम जब यहाँ पे प्राइस आ रहा है तो आपकी trendline पे आएगा, ठीक है। ये वाली कैंडल, ग्रीन कलर की कैंडल, मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये वाली जो आप कैंडल देख रहे हो ग्रीन कलर की, Candlestick की वीडियो में मैंने आप पार्ट वन में क्या दिखाया था, कैंडल अलग अलग टाइप की होती है। इसमें क्लियर विजिबल है कि ये कैंडल ओपन इधर हुई और इतना ज़्यादा नीचे गई, फिर वापस ऊपर आ गई, फिर जाके क्लोज हुई। और नीचे जाते टाइम इसने रेड कलर की मूविंग एवरेज से सपोर्ट भी लिया, मूविंग एवरेज भी मैंने आपको सिखाया है, और trendline से भी सपोर्ट लिया। तो हम यहाँ पे बाय पोजीशन डेफिनेटली बना सकते हैं। हम यहाँ पे बाय करेंगे एंड लॉजिकल सा स्टॉप लॉस लगाएंगे। स्टॉप लॉस के ऊपर भी मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा एडवांस स्टॉप लॉस, लेकिन फिलहाल लॉजिकल यूज़ करते हैं। तो देख सकते हैं आप अच्छा खासा टारगेट अचीव हो चुका है ईजीली। ये होती है Price action trading. ये सब मैंने आपको इन डिटेल शॉर्ट में एक, एकदम डिटेल वाली चीज़ शॉर्ट में समझा दी है, जो कि कोर्सेज बन के बिकते हैं इस चीज़ के, पच्चीस पच्चीस तीस तीस हज़ार के कोर्सेज बन के बिकते हैं। मैंने आपको दो वीडियोस में समझा दिया है। अब ये देख लिया, ये चार्ट पैटर्न है, डबल डबल बॉटम बोलते हैं इसको।
आपने वो स्क्रीनशॉट लिया होगा तो उसमें आप देख सकते होंगे डबल बॉटम करके होगा। इसमें आप दो तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, एक ट्रेंड लाइन ब्रेक पे और एक ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये कैंडल देख लीजिए, स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ऊपर ओपन नीचे हुई, ओपन हुई, नीचे इतनी लंबी गई, फिर वापस ऊपर आके क्लोज हो गई। ये दर्शाती है कि ये स्ट्रेंथ थी ये कैंडल में, बायर्स की स्ट्रेंथ थी। तो हम यहाँ पे बाय पोजीशन डेफिनेटली बना सकते हैं। बाय पोजीशन हम यहाँ पे बना देंगे, लॉजिकल सा स्टॉप लॉस, और आप देख सकते हैं कितना अच्छा टारगेट हमको अचीव हो गया। ये सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट टाइम वर्क नहीं करती, आपको एक्सपीरियंस गेन करना ही पड़ेगा, तब आपको समझ में आएगी कब वर्क करेगी कब नहीं, ठीक है। यहाँ पे हमारी Technical analysis की दोनों पार्ट्स ख़त्म होते हैं। मैंने आपको सच में महंगे महंगे कोर्सेज में जो बिकता है वो मैं आपको दो वीडियोस में पूरा समझा चुका हूँ। तो हो सके तो आपके फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करना, और हो सके तो मेरी चैनल को भी सपोर्ट करना, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके। अब सुन लीजिए मेरी बात, अब हम जल्दी चालू करने वाले हैं लाइव Trading वीडियोस, जिसमें मैं लाइव Trading करके आपको दिखाऊंगा कि प्रॉफिट एक्चुअली कमाया जा सकता है, वो भी बैंक निफ्टी में से। सबसे हार्ड चीज़ होती है बैंक निफ्टी, उसमें से भी हम Options trading करके, स्कैल्पिंग करके हम प्रॉफिट्स कमा के आपको दिखाएंगे, ठीक है। बहुत मज़ेदार होने वाली है, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, गलती से भी मिस मत करना, आगे आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिलेगा। और जिनको डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो Upstox में आप ओपन कर सकते हैं। डिस्काउंट ब्रोकर अगर चुनना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और किसी को फुल सर्विस चुनना है, फुल सर्विस यानी कि call and trade facility and etcetera etcetera मिल जाता है, एंड ब्रोकरेज भी कम चार्ज करने के लिए कम चार्ज होगा तो sharekhan बेस्ट है। इसकी लिंक भी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, और आपको दोनों कॉन्टैक्ट नंबर्स भी दे देंगे कि अकाउंट ओपन करके आपको किसको कॉन्टैक्ट करना है। और जिनको नहीं पता कि हमारी telegram channel भी चलती है, फ्री telegram channel है, आप देख सकते हैं, हम इसमें फ्री में सबको प्रोवाइड करते हैं सिग्नल्स, ठीक है। तो ये ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.